हेलो दोस्तों, आज मैं Greater Noida के यमुना एक्सप्रेसवे के 0 पॉइंट में हूँ। ये जो लोकेशन आप देख रहे हैं ये यमुना एक्सप्रेसवे के साइड में 0 पॉइंट से स्टार्ट होता है। सर्विस लेन है यमुना एक्सप्रेसवे की। Then ये एक रोड है जो काफ़ी वाइड रोड है और ये जेवर एयरपोर्ट तक जाता है। आप मेरे पीछे देखें, यमुना एक्सप्रेसवे यहाँ से स्टार्ट होता है Greater Noida से। ये जो गाड़ियाँ जा रही हैं ये यमुना एक्सप्रेसवे की तरफ जा रही हैं, ये यमुना एक्सप्रेसवे है। इसके जस्ट उधर मेट्रो स्टेशन है, वो सामने आप देख सकते हैं मेट्रो का रूट है। और मेट्रो और इस रूट के बीच में नोएडा एक्सप्रेसवे है जो कि परी चौक में ख़त्म हो जाता है। जैसे ही आप सेक्टर 150 की तरफ से यमुना एक्सप्रेसवे को आप टच करते हैं तो यमुना एक्सप्रेसवे के साइड से ये रोड स्टार्ट होता है। दोस्तों, आज मैं आपको purvanchal royal city का जो रूट है उसको दिखाने वाला हूं कि उसकी कनेक्टिविटी है वो कहां से है, कैसे है। दोस्तों, अभी अगर आप नोएडा की तरफ से आते हैं तो आपको सेक्टर 150 के जस्ट पहले अंडरपास से आपको 150 की तरफ आना होगा और 150 की तरफ से सर्विस लेन लेते हुए यमुना एक्सप्रेसवे में एक अंडरपास है। ये सामने आप में देखें, यहाँ पर एक अंडरपास है, मैं आपको दिखाता हूँ अंडरपास। यमुना एक्सप्रेसवे के नीचे से ये अंडरपास है। यहाँ से आपको ऐसे राउंड अबाउट लेते हुए और सीधे इस तरफ आप जा सकते हैं और ये रूट सीधा chi 5 से होते हुए एयरपोर्ट की तरफ निकल जाता है। मैं आपको मैप में रूट दिखा देता हूँ कि तो थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा आपको। आप इस मैप को देखें, जो ये ब्लू लाइन है ये दोनों तरफ से purvanchal royal city के लिए दोनों तरफ से रोड जाता है। ये जो रूट है ये सेक्टर 150 की तरफ से नोएडा एक्सप्रेसवे होते हुए आता है और यहीं से ये सर्विस लेन से नीचे आकर के ये एक राउंड अबाउट है। यहाँ पर इस राउंड अबाउट से आप राउंड लेकर के सीधे chi 5 की तरफ जा सकते हैं। ये यहाँ से सिर्फ 3 किलोमीटर की रेंज में है इस जगह से, यानी कि आपका जो मेट्रो स्टेशन है वो नॉलेज पार्क 2 का मेट्रो स्टेशन है, जो सबसे नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है, वो आपको 3 किलोमीटर पड़ेगा। अगर आप नोएडा एक्सप्रेसवे से आना चाहते हैं, इस सर्विस लेन से नहीं आएंगे, आप उधर से आना चाहते हैं तो नॉलेज पार्क 2 के मेट्रो स्टेशन के नीचे से उसकी कनेक्टिविटी है और आगे आकर के आपको यही रोड मिल जाता है। दोस्तों, आज मैं purvanchal royal city का कंस्ट्रक्शन अपडेट दिखाने वाला हूं इस वीडियो के आगे, और साथ में आपको मैं उसकी पार्किंग का स्पेस भी दिखाऊंगा कि पार्किंग स्पेस कैसा है उसके अंदर purvanchal royal city phase 2 में। तो चलते हैं दोस्तों आगे। दोस्तों, हम आ चुके हैं purvanchal royal city के फेज़ 2 के बेसमेंट में। बेसमेंट -1 है ये, इसके नीचे -2 भी है। मेरे सामने आप देखें ये 4 लिफ्ट्स हैं यहाँ पर, और मैं आपको बेसमेंट में पार्किंग स्पेस है, मैं ये आपको दिखाने वाला हूँ कि पार्किंग स्पेस इस पूरे प्रोजेक्ट में कहीं भी कंजेस्टेड नहीं है, ओपन पार्किंग स्पेस है। तो वो मैं आपको दिखाता हूँ और साथ में मैं आपको कंस्ट्रक्शन का अपडेट भी दिखाता हूँ कि बेसमेंट में क्या स्टेटस है कंस्ट्रक्शन का, कहाँ तक पहुँचा। तो देखते हैं, जैसे ही आप यहाँ से निकलते हैं लिफ्ट से तो आप आ जाते हैं पार्किंग स्पेस में, और ये जो पार्किंग है टावर नंबर 16 के नीचे की पार्किंग है। और आप ये देखें कि इसमें कहीं पर भी पूरी पार्किंग स्पेस कहीं पर भी कंजेस्टेड नहीं है, हर जगह आपकी गाड़ी कहीं पर भी आपको अलॉटमेंट मिलता है पार्किंग का, तो अच्छा स्पेस ही मिलेगा, कहीं पर दबी हुई पार्किंग आपको नहीं मिलेगी। तो <clears throat> ये केवल एक टावर की जगह पार्किंग है, टावर नंबर 16, और अगर आप उधर आगे देखेंगे तो टावर नंबर 17 की पार्किंग आगे है। तो इतनी नीट एंड क्लीन पार्किंग जितनी इस प्रोजेक्ट की है, मैंने कम ही प्रोजेक्ट में देखी है। कई प्रोजेक्ट्स में बड़ी कंजेस्टेड पार्किंग होती है या उसकी हाइट कम होती है और भी कम होती है थोड़ा, तो वो कोई भी प्रॉब्लम यहाँ नहीं है। लाइट बहुत अच्छी रहती है, बहुत ही क्लीन रहती है इस प्रोजेक्ट की, पूर्वांचल के प्रोजेक्ट की। और इसकी ऑलरेडी जो डिलीवर्ड टावर्स हैं उनकी जो पार्किंग है वो भी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही नीट एंड क्लीन है। तो दोस्तों देखते हैं आगे हम कंस्ट्रक्शन अपडेट प्रोजेक्ट का। दोस्तों, अब मैं हूँ purvanchal royal city phase 2 के टावर नंबर 16, टावर नंबर 17 और पीछे क्लब हाउस है, इस सेंट्रल एरिया में हूँ मैं। कंस्ट्रक्शन फिनिशिंग में है। आपको जैसे पहले ही मैं बहुत सारे वीडियोस में बता चुका हूँ कि ओसी इसका आ चुका है, दिसंबर में आया था एंड पोजीशन ऑफर कर दिया है। और फिर भी जो ओसी और एक्चुअल पोजीशन और शिफ्टिंग के बीच का जो टाइम होता है वो 2-3 महीने का टाइम होता है, 2-3 महीने लग जाते हैं। अभी 10-15 दिन पहले ही आया है तो 10-15 दिन हो चुके हैं, बट अभी भी 2 महीने 2.5 महीने लग जाते हैं जब लोगों को शिफ्ट होते होते, तो ये सही टाइम है। और अभी भी अगर मैं प्राइस की बात करूं तो वही प्राइस है जो एक महीने पहले था।
इन्वेंट्री बहुत कम बची है। Ready to shift society, new society Greater Noida में और नोएडा एक्सप्रेस वे सेक्टर 150 के आसपास यही एक सबसे लेटेस्ट डिलीवर्ड सोसाइटी है। 3 BHK minimum इसमें आता है। इसका जो मैंने सैम्पल फ्लैट का वीडियो शूट किया था वो ऑलरेडी मेरे चैनल में पड़ा हुआ है, आप उसको जा कर के देख सकते हैं। 3 BHK का, 3 BHK के दो साइज हैं, दो साइज तो एक ही है बट उसमें लेआउट में डिफरेंस है, 10 स्क्वायर फीट का डिफरेंस है। एक का साइज 1825 स्क्वायर फीट है और दूसरे का 1815 स्क्वायर फीट है। प्राइसिंग में बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं होता है। और इसमें अगर आप नीचे के फ्लोर लेते हैं तो थोड़े से उनमें PLC लग जाती है और ऊपर के फ्लोर्स लेते हैं तो उसमें PLC नहीं लगती है, ये फ़र्क होता है। तो अभी अगर आप ऐसा प्रोजेक्ट सर्च कर रहे हैं नोएडा, Greater Noida में, जो कि लेटेस्ट बना हो, कंस्ट्रक्शन क्वालिटी अच्छी हो, प्राइसिंग कंपैरेटिवली ठीक हो, तो उनमें से ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो सबसे बेहतर है, क्योंकि नया डिलीवर हुआ है, नई कंस्ट्रक्शन है, क्वालिटी कंस्ट्रक्शन की अच्छी है, फिनिशिंग अच्छी है और लैंडस्केपिंग अच्छी है। मेरे पीछे आप ये जो लैंडस्केपिंग देख रहे हैं ये एक पार्ट है, एक छोटा सा पार्ट है इस पूरी सोसाइटी की लैंडस्केपिंग का। और ये केवल दो टावर्स हैं यहाँ पर, उनके सामने की लैंडस्केपिंग है। और आप मेरे पीछे देखें, ये गेट नंबर 1 है Purvanchal royal city phase 2 का। फाइनल पेंट हो चुका है, अब लगभग कंप्लीट है। उसके सामने कुछ थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन हो रहा है और कंस्ट्रक्शन क्या इसमें शायद फाउंटेन जैसा कुछ सामने बन रहा है, फाउंटेन है I think, वो चालू होने को की कंडीशन में होने वाला है। तो दोस्तों, आपका बजट 1.75 करोड़ के आसपास है तो आपके लिए ये सबसे बेहतर सोसाइटी है। और आज की तारीख में, आज की टाइम में जितनी भी सोसाइटीज़ हैं, नोएडा, Greater Noida, नोएडा एक्सटेंशन, सभी जगह रेट बढ़ गए हैं। एक नॉर्मल रेट हो गया है 8,000, 9,000, 10,000 रुपये पर स्क्वायर फीट। तो बेहतर ये रहता है कि आप उन सोसाइटीज़ में जो सबसे बेहतर सोसाइटी है, कंस्ट्रक्शन क्वालिटी अच्छी है, नई डिलीवर्ड है, बिल्डर का ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है, रजिस्ट्री में कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें आपको फोकस करना चाहिए। अगर आप प्राइस में फोकस करते हैं तो हो सकता है कि आपको थोड़ा कम प्राइस कहीं पर मिल जाए, लेकिन प्राइस अगर कम कहीं पर होता है तो डेफिनेटली उसमें कोई ना कोई रीज़न होता है उसकी प्राइस कम होने के पीछे, क्योंकि जब मार्केट में रेट एक स्टैंडर्ड रेट जो चल रहा है और उससे नीचे कोई बिल्डर बेच रहा है तो ज़रूर उसमें कुछ ना कुछ दिक्कत है, तभी वो कम रेट में बेच रहा है। और जिसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, किसी भी प्रकार की कंस्ट्रक्शन में, रजिस्ट्री में, पोजीशन में, फिनिशिंग में एंड यहाँ पर जो क्लीनिंग है, इन सब चीज़ों में अगर कोई भी दिक्कत नहीं है तो उसके रेट कम नहीं हो सकते, क्योंकि उसकी डिमांड सबसे ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, अगर आप अभी भी ख़रीदना चाहते हैं तो आपके पास अभी भी मौका है Purvanchal royal city में अपना फ्लैट बुक कराने का, पोजीशन लेने का और रजिस्ट्री करा के शिफ्ट होने का ये मौका है। तो ज़रूर आप मेरे दूसरे वीडियोस देखें और यहाँ पर विजिट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस बनाता रहता हूँ ताकि आप रियल इस्टेट में अपना इन्वेस्टमेंट करने के लिए डिसीजन टाइम पर ले सकें। और अगर आप घर लेना चाहते हैं रहने के लिए तो आपको सही इन्फॉर्मेशन आपको समय पर मिल सके, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, मेरा नाम Tribhuwan Singh है, मैं रेरा सर्टिफाइड प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हूं और यहां पर विजिट करने के लिए मुझसे संपर्क करें। मेरा फ़ोन नंबर है 7838696817। Thank you.